BOKARO में कल शाम हुई अचानक बारिश की वजह से हजारों टन सरकारी चावल भीग गया। तेलंगाना FCI से BOKARO FCI के लिए रेलवे वैगन से आया चावल BOKARO गुड्स शेड में भीग गया है। इस भीगे हुए चावल को ट्रांसपोर्टर के द्वारा चास के काशी झरिया बाजार समिति FCI गोदाम में भेजा जा रहा है, लेकिन चावल भीगकर पूरी तरह से फूल चुका है। हालांकि ट्रांसपोर्टर के कर्मियों का दावा है कि तिरपाल से ढककर चावल को बचाया गया है, लेकिन तस्वीरें इनकी बातों को झूठा साबित कर रही है।
सिचुएशन ये होती है कि BOKARO हो चाहे jharkhand हो या कोई भी एरिया हो, वहाँ पे इसी तरीके से आ, कंपनी के लोग तिरपाल नहीं डालते या गीला छोड़ देते हैं और वो हमारी गाड़ी में लोड कर दिया जाता है। हमारी गाड़ी में लोड करने के बाद में जब हम लोग सामने पॉइंट पे पहुंचते हैं दूसरी जगह जहां पे माल खाली करना है, वहां पे ये बोला जाता है कि आपकी माल गीली है और हमारे से पैसा काटा जाता है। तो इस तरीके से सिस्टमेटिक फेलियर किया जाता है।
BOKARO के FUSHRO में नगर परिषद अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह ने क्षेत्र के विभिन्न क्षेत्रों में सामुदायिक भवन और शेड निर्माण कार्य का शिलान्यास किया। नगर परिषद अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह ने कहा कि क्षेत्र में विकास कार्य लगातार जारी और आगे भी जारी रहेगा। FUSHRO में एक से दो दिनों के अंदर में सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से शहर में हो रही आपराधिक गतिविधियों पर भी नजर रखने में आसानी होगी।
सौंदर्यीकरण का कार्य आप लोग देख रहे हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने जो बोला था कि 20 सीसीटीवी कैमरा पूरा FUSHRO में लगेगा, कल से परसों उसका भी कार्य आरंभ हो जाएगा। तो निरंतर नगर परिषद लोगों के बीच में है और उनका जो भी समस्या था, जो भी सौंदर्यीकरण का काम था, जो भी विकास का काम था, वो नगर।